अच्छा, तो आज की डेट के दो सबसे पॉपुलर मिड रेंज स्मार्टफोन्स जो आप 20 से 25,000 रुपए तक में खरीद सकते हैं वो है iQOO Z3 और OnePlus Nord CE। बल्कि iQOO Z3 का जो base variant है वो तो technically 20,000 rupay से नीचे में आता है। अगर आप ऑफिशियल कॉस्ट देखें तो वो 19,990 है और डिस्काउंट ऑफर वगैरह लगाने के बाद तो भाई प्राइस और भी नीचे चला जाता है। तो मेन क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि ज़्यादा कीमत के साथ nord ce क्या एक बेहतर स्मार्टफोन है या फिर आपको अपने पैसे बचाने चाहिए और आपको खरीदना चाहिए iQOO Z3। इस वीडियो में पता लगाते हैं। प्रणाम दोस्तों, मेरा नाम है aman rashid, आप देख रहे हैं mr phone Hindi और हिंदी चैनल पे बड़े दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ, तो बेहतरीन स्वागत हो जाए। थोड़ा सा लाइक करें इस वीडियो को, सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलना, जिससे कि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अब दोनों ही फोन्स के बीच में nord CE definitely मुझे एक अर्गोनॉमिक डिवाइस लगा हाथ में लेते वक्त। Nord CE for sure slimmer और लाइटर है iQOO Z3 के मुकाबले पर, पर इसका ये मतलब नहीं कि भाई कि iQOO Z3 एक हेफ्टी स्मार्टफोन है या फिर ये कहें कि एक भारी स्मार्टफोन है। तो जब डिजाइन की बात आती है, मेरे हिसाब से मेरी प्रेफरेंस जाएगी iQOO Z3 की तरफ। मुझे iQOO Z3 का कैमरा मॉड्यूल nord CE के कैमरा मॉड्यूल के मुकाबले में डेफिनेटली ज्यादा अट्रैक्टिव लगा। और अगर बात करें दोनों फोन्स के फ्रेम की, तो iQOO ने एक मैट फिनिश दिया है Z3 के फ्रेम में, जो काफी अट्रैक्टिव लगता है और अटेंशन टू डिटेल के मामले में iQOO को यहां पर मिलते हैं फुल मार्क्स। तो आ जाते हैं फ्रंट पे, तो iQOO Z3 में आपको मिलता है 6.58 इंच का IPS LCD panel 120 hertz के रिफ्रेश रेट के साथ वर्सेस 6.43 का एक AMOLED panel आपको मिलता है OnePlus Nord CE में, जिसका रिफ्रेश रेट है 90 हर्ट्ज। और दोनों ही पैनल्स पर आपको मिलता है असाही ड्रैगन ट्रेल ग्लास का प्रोटेक्शन। तो जब बात आती है कलर रिप्रोडक्शन की, ऑफ कोर्स AMOLED panel जो nord CE में आपको मिलता है वो ज़्यादा बेहतर लगता है देखने में, पर IPS panel जो है भाई iQOO Z3 का वो भी कुछ कम नहीं है। तो दोनों ही डिस्प्लेज वेल कैलिब्रेटेड हैं, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा ब्राइट डिस्प्लेज हैं आउटडोर्स और इंडोर्स यूज़ में। और nord CE की डिस्प्ले स्लाइटली बेटर कह सकते हैं आप जब आप उस पर मूवीज़ देखते हैं या वीडियोस देखते हैं, क्योंकि वो एक AMOLED display है। पर मेरे हिसाब से ओवरऑल जो एक बेटर पैकेज है ना वो iQOO Z3 के डिस्प्ले के साथ आपको मिलता है, क्योंकि डेफिनेटली IPS display है तो भाई कलर रिप्रोडक्शन अच्छी है और साथ ही साथ आपको मिलता है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। अदरवाइज एक modern day advantage Nord CE के AMOLED display में ये मिलता है कि भाई उसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। पर फिर से मैं यही कहूँगा कि जो side mounted physical fingerprint sensor है जो आपको iQOO Z3 में मिलता है वो ज़्यादा फास्ट और एक्यूरेट लगा मुझे। तो चलिए अब बात करते हैं वेरिएंट्स के बारे में और सारी डिटेल्स आपकी स्क्रीन पर मेंशन्ड है, आप पॉज कर सकते हैं और अगर आपने देख लिया तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो मेरे पास दोनों ही फोन्स का आठ जी बी रैम वेरिएंट था। अब इसमें से iQOO Z3 का ये टॉप एंड वेरिएंट है जिसमें दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज मिलता है और nord CE का मेरे पास ये मिड रेंज वेरिएंट था जिसमें आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिल जाता है। पर देखा जाए तो iQOO Z3 के पास यहाँ पर एक एडवांटेज है क्योंकि आपको यहाँ मिलती है एक्सपैंडेबल स्टोरेज एक टेराबाइट तक की। और रैम के मामले में भी दोनों ही फोन्स में रैम मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी है फनटच ओएस और ऑक्सीजन ओएस की। पर iQOO Z3 में आपको एक वर्चुअल रैम का भी ऑप्शन मिलता है जो डेफिनेटली एक क्लियर एडवांटेज है nord CE के ऊपर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी बात करेंगे कैमरा परफॉर्मेंस और बैटरी के बारे में भी, पर पहले सॉफ्टवेयर के बारे में बात करते हैं। ऑनेस्टली मेरे हिसाब से सॉफ्टवेयर प्रेफरेंस काफ़ी सब्जेक्टिव है, मतलब आपका अपना एक पर्सनल ओपिनियन हो सकता है, पर दोनों का अगर कंपैरिजन करा जाए तो डेफिनेटली ऑक्सीजन ओएस 11 स्टॉक एंड्रॉइड के काफ़ी करीब लगता है अगर आपकी वो प्रेफरेंस है। प्लस फनटच ओएस 11.1 कुछ ब्लोटवेयर ऐप्स के साथ आता है तो वो बात भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए। पर इसके अलावा अगर ऑप्टिमाइजेशन की बात करी जाए तो फनटच ओएस और ऑक्सीजन ओएस दोनों ही मुझे काफ़ी स्नैपी और रिस्पॉन्सिव लगे। बल्कि कुछ ही दिन पहले तक इस फ़ोन की जो कैमरा परफॉर्मेंस थी भाई वो काफ़ी ख़राब थी, मतलब इतना शटर लैग मिल रहा था ना मुझे। पर अच्छी बात यह है कि OnePlus ने अभी रिसेंटली एक सॉफ्टवेयर अपडेट भेजा, मैंने फ़ोन को अपडेट कर लिया है और उसके बाद थैंकफुली सॉफ्टवेयर काफ़ी स्टेबल है, काफ़ी स्मूथ है, कैमरा परफॉर्मेंस भी काफ़ी स्मूथ है इस फ़ोन की। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इन दोनों ही फ़ोन्स की परफॉर्मेंस के बारे में। पहले दो बेंचमार्क्स रन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मुकाबला है स्नैपड्रैगन 768G का जो कि iQOO Z3 में आपको मिलता है वर्सेस स्नैपड्रैगन 750G जो आपको OnePlus Nord CE में मिलता है। और स्लाइटली ही सही पर iQOO Z3 ने डेफिनेटली OnePlus Nord CE से बेहतर स्कोर किया गीकबेंच में। और इवन अगर AnTuTu की तरफ देखा जाए, वंस अगेन iQOO Z3 ने एक काफी डोमिनेंट परफॉर्मेंस दिखाई। तो अगर general day to day performance की बात करी जाए, जैसे कि वेब ब्राउजिंग या ईमेल्स चेक करना या फिर सोशल मीडिया देखना, तो दोनों ही फोन्स सॉलिड ऑप्शंस है, कोई डाउट नहीं इसमें। पर बात जब आती है हैवी वाले टास्क की, जैसे कि कैमरा यूज करना या फिर लंबे सेशंस के लिए गेम खेलना, तो यहाँ पर nord CE ना थोड़ा सा ढीला पड़ जाता है, बल्कि थोड़ा सा भी आप उस पर लोड डालते हो तो फ़ोन हल्का हल्का you know गर्म होना शुरू हो जाता है। थ्रॉटलिंग मुझे मतलब फील हुई यूज़ करते वक्त। और मैं ये भी देख सकता था कि भाई एनिमेशंस और ट्रांजिशंस काफ़ी चॉपी हो जाते हैं, मतलब अगर आप गेम से आप एग्जिट करते हैं तो उस वक्त थोड़ा सा मुझे इशू लगा। पर iQOO Z3 इस मामले में डेफिनेटली एक चैम्प है, थर्मल मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी है इस फ़ोन की। बल्कि मैं तो कॉल ऑफ ड्यूटी बहुत बार ऐसा हुआ कि मैंने एक एक घंटे लगातार iQOO Z3 पर कॉल ऑफ ड्यूटी खेली और फ़ोन का सरफेस बल्कि बेयरली वार्म मतलब होता हुआ दिखा मुझे, तो ये एक अच्छा पॉइंट है iQOO Z3 के लिए। तो बात करते हैं कनेक्टिविटी के बारे में। iQOO Z3 में आपको मिलते हैं दो 5G बैंड्स का सपोर्ट, जबकि OnePlus Nord CE में मिलता है एक 5G बैंड का सपोर्ट। दोनों ही कुछ खास नहीं है, पर जो खास बात इन दोनों फोन्स की है कि आपको दोनों ही में 4G कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिलता है।
ओके, दोनों ही फोन्स बैटरी लाइफ के मामले में काफ़ी सॉलिड हैं। nord ce में आपको 4500 सौ की बैटरी मिलती है, iQOO Z3 में मिलता है 4400 mAh की बैटरी। और दोनों ही के रिस्पेक्टिव बैटरी टेस्ट वीडियोस में iQOO Z3 कुछ सात घंटे छियालीस मिनट टिका था, उस वीडियो को आप ऊपर कार्ड में देख सकते हैं। और nord CE का भी हमने बैटरी टेस्ट किया था तो उसमें आठ घंटे ग्यारह मिनट तक वो फ़ोन टिका, वो भी वीडियो आप ऊपर कार्ड में देख सकते हैं। अब बैटरी लाइफ के मामले में मुझे दोनों ही फ़ोन से कोई भी शिकायत नहीं है, पर हाँ iQOO Z3 के पास 55 वॉट फास्ट चार्जिंग का एडवांटेज ज़रूर है versus OnePlus Nord CE के 30 वॉट फास्ट चार्जिंग के। तो iQOO Z3 को अपने 55 वॉट के चार्जर के साथ कुछ 50 मिनट लगते हैं फुल चार्ज होने में, जबकि nord CE अपने 30 वॉट के चार्जर के साथ कुछ लेता है 75 मिनट फुल टॉपअप करने में। तो ओवरऑल अगर आप एक बैलेंस चाहते हैं फास्टर चार्जिंग और बेहतरीन बैटरी लाइफ के बीच में, तो प्रैक्टिकली iQOO Z3 दोनों फोन्स के बीच में बेहतर ऑप्शन है। चलिए फाइनली बात करते हैं कैमरास के बारे में। दोनों ही फोन्स में मेन कैमरा आपको मिलता है चौंसठ मेगापिक्सल का इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ। इसके साथ ही आपको मिलते हैं आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा। फ्रंट पे आ जाए तो दोनों ही फोन्स में आपको 16 मेगापिक्सल के सेल्फी स्नैपर्स मिल जाएंगे। तो इस फोटो के साथ शुरुआत करते हैं। ये डे लाइट की फोटो है और स्ट्रेट ऑफ मैं कहूँगा कि भाई iQOO Z3 ने यहाँ पर nord CE का खेल एकदम मतलब ख़त्म कर दिया। कॉन्ट्रास्ट की बात करें, वाइब्रेंसी की बात करें या फिर डायनामिक रेंज की बात करें, कोई भी डाउट मुझे यहाँ पर नहीं है कि भाई iQOO Z3 का आउटपुट बेहतर है nord CE से। अब इसी सेम शॉट को मैंने वाइड एंगल कैमरा से भी लिया और नॉर्ड का आउटपुट थोड़ा बहुत मुझे ठीक लगा, मतलब आप देख सकते हैं कि कलर्स इस बार थोड़े से ज़्यादा वाइब्रेंट हैं, पर फिर भी मैं यही कहूँगा कि iQOO Z3 का आउटपुट ओवरऑल nord CE से डेफिनेटली बेहतर है। और एक चीज़ तो डेफिनेटली मैं इग्नोर नहीं कर पाया, जो nord CE के आउटपुट में आप स्काई में एक मजेंटा ह्यू देख पा रहे हैं, वो मुझे काफ़ी मतलब मैं उस चीज़ को इग्नोर कर ही नहीं पाया। और जनरली nord CE के कैमरा से मुझे एक इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिली, मतलब वाइट बैलेंस बहुत बार मतलब इधर उधर होता था फोटोज़ में, एकदम एक्यूरेट नहीं होता था। स्काई के कलर्स काफ़ी मेस्ड अप हो जाते थे, स्किन टोन्स मतलब इधर उधर हो जाते थे, एकदम एक्यूरेट नहीं थे। कभी कभी स्किन टोन्स तो भाई ओवर शार्पन कर देता है ये कैमरा। और ये सारी चीज़ों की वजह से मुझे लगता है कि भाई iQOO Z3 definitely काफ़ी ज़्यादा स्टेबल आपको कैमरा परफॉर्मेंस देता है और ओवरऑल दोनों के बीच iQOO Z3 का कैमरा बेहतर है। इवन जो फोटोज़ मैंने डिम लाइटिंग में लिए उसमें भी iQOO Z3 ने कभी भी ऐसा नहीं कि भाई कि ओवर द टॉप कर दिया, एक इमेज को बना दिया। आउटपुट एकदम नेचुरल लगता है, एक्सपोजर भी बल्कि एकदम नॉर्मल रखता है iQOO Z3, over the top नहीं करता जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ। पर nord CE तो भाई इसको तो OnePlus को कुछ करना पड़ेगा इस फ़ोन के लिए, डेफिनेटली इसको फिक्स करने की ज़रूरत है। तो चलिए इस 4K 30 FPS shot की तरफ देखते हैं। डेफिनेटली दोनों फोन्स का EIS एकदम बढ़िया तरीके से काम कर रहा है, पर आप एक्चुअल पिक्चर क्वालिटी देखिए तो nord CE के आउटपुट में एक तो कलर्स अजीब से लग रहे हैं और ऊपर से जडर्स काफ़ी हैं, प्लस एक घोस्टिंग सा इफेक्ट आ रहा है अगर आप आउटपुट, अगर आप सब्जेक्ट के आसपास देखेंगे, जो कि मुझे काफ़ी मतलब अनोइंग लगा।
पर iQOO Z3 में अगर आप ओवरऑल आउटपुट देखें तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा कंप्लेन करने के लिए है नहीं, कलर्स वाइब्रेंट लगते हैं, डायनामिक रेंज अच्छा है और EIS तो भाई काम कर ही रहा है। तो मेरे हिसाब से वीडियो रिकॉर्डिंग के भी मामले में भी iQOO Z3 OnePlus Nord CE से मुझे बेहतर लगा।
Hey guys, I'm shooting a front-facing video sample on the iQOO Z3 and the OnePlus Nord CE, and right off the bat I can say that the field of view is definitely uh, wider on the iQOO Z3. So both these phones can shoot up to 1080p videos from the front camera, uh, but the OnePlus Nord CE can do 60 FPS videos while the Z3 is only restricted to 30 FPS. But uh, so right now this is the 30 FPS uh, video sample. And in terms of colors, I think I would go with the iQOO Z3. I mean, as far as I can make out on the phone's screen, I think so the iQOO Z3's output is definitely looking better to my eyes, but uh, you guys uh, be the judge. You guys tell me, let me know in the comments which one do you think so is uh, doing a better job. And also let me know uh, which one do you think so is better when it comes to stabilization. As I'm walking right now, I think so the, I think so the Nord is doing a better job here when it comes to stabilization. But yeah, uh, in terms of audio as well, let me know which phone's audio do you think so sounds better. And yeah, let me know overall in the comments. Cheers.
तो अब जब बात आ जाती है वर्डिक्ट की, तो डेफिनेटली एक बात तो क्लियर है कि भाई iQOO Z3 एक बेहतर चॉइस है OnePlus Nord CE के ऊपर। अब nord ce एक बुरा फ़ोन नहीं है क्योंकि आपको इसमें एक बेहतरीन डिस्प्ले मिलता है, बैटरी लाइफ काफ़ी शानदार है और ब्लोटवेयर फ्री ऑक्सीजन OS भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। पर कैमरा एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहाँ पे डेफिनेटली OnePlus को इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, और ना ही सिर्फ Nord सीरीज़ के लिए बल्कि अपने पूरे जो लाइनअप है OnePlus phones की, कैमरा के डिपार्टमेंट में OnePlus को डेफिनेटली अपना गेम इंप्रूव करना चाहिए। और बात जब आ जाती है iQOO Z3 की, तो प्राइसिंग के मामले में nord ce तो इसके आगे एकदम ही बुरी डील लग रहा है मुझे तो। मतलब आप iQOO Z3 का टॉप एंड वर्जन खरीद सकते हैं और उतने ही कीमत में आपको मिलता है nord CE का base variant. तो आप खुद ही देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या डिस्पैरिटी है। और जस्ट because iQOO Z3 का प्राइस कम है, इसका ये मतलब नहीं कि iQOO ने यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ किया है। इंस्टेड मेरे हिसाब से तो iQOO Z3 सारे बॉक्सेस को बेहतरीन तरीके से चेक करता है। और डेफिनेटली मैं एक ही बात कहूँगा कि iQOO Z3 और nord CE के बीच में मेरे हिसाब से आपको खरीदना चाहिए iQOO Z3। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, ये था कंपैरिजन OnePlus Nord CE का iQOO Z3 के साथ। तो अगर इन दोनों के बीच में आपको एक परचेज डिसीजन बनाना है, आप कौन सा फ़ोन खरीदना पसंद करेंगे, क्या होगा वो OnePlus Nord CE या फिर iQOO Z3, मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में। और इसके अलावा टेक के जगत की तमाम खबरों के लिए mr phone के साथ जुड़े रहें। मिलता हूं जल्दी अगली वीडियो में, मेरे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।